कहने को तो मैं बाजार से घर आ गई थी, पर मन तो जैसे वहीं बाजार से मेरी बचपन की सखी रागिनी के साथ चला गया था। आज पूरे चार वर्ष बाद मिली रागिनी, होठों पर वही सदाबहार मुस्कान लिए। यही तो उसकी विशेषता है, अपनी हर परेशानी, हर तकलीफ को अपनी मुस्कुराहट में वह इतनी आसानी, इतनी सफाई से छिपा लेती है कि सामने वाले को धोखा हो जाता है कि इस लड़की को किसी तरह का कोई गम है। अरे भाई, आज ख्यालों की सब्जी बना रही हो रोहन, मेरे पति के टोकते ही मैं यथार्थ के धरा पर आ गई। अब मुझे ध्यान आया कि मैं खाली कुकर में कलछी चला रही हूँ। वे शायद पानी पीने के लिए रसोई में आए थे। क्या बात है सुधा, परेशान हो? इन्होंने पूछा। आओ बैठकर बातें करते हैं, पर खाना। मेरे यह कहते ही ये बोले, तुम्हें भी पता है मन में इतनी हलचल लेकर तुम ठीक से खाना बना नहीं पाओगी और मैं शक्कर वाली सब्जी खा नहीं पाऊंगा। मैं एकटक रोहन का चेहरा देखती रही, जो मुझे मुझसे भी ज़्यादा समझते हैं। एक बार आज एक बार फिर प्रकृति को कोटि कोटि धन्यवाद देने का मन कर रहा है कि उसने मुझे इतना समझने वाला पति दिया है। फिर से खो गई, रोहन ने मेरे चेहरे के सामने चुटकी बजाते हुए कहा। आने दो सासू माँ को, उनसे पूछूंगा कि कहीं आप अपनी यह बेटी कुंभ के मेले से तो नहीं लाई थी, बार बार खो जाती है। फिर इन्होंने मुझे सोफे पर बैठाते हुए कहा, अब बताओ क्या बात है? आपको रागिनी याद है? कौन? वह शरारती लड़की जिसने हमारे विवाह में मेरे दोस्त को सबसे ज़्यादा छकाया था। क्या हुआ उसे? इन्होंने पूछा। आज बाजार में मिली थी। पता है, कॉलेज में हम तीन सखियों की आपस में बहुत बनती थी। मैं, मीनू और रागिनी। हम तीनों के विचार, व्यवहार और पारिवारिक स्थितियां एक दूसरे से एकदम अलग थी। हम तीनों ने एक ही कॉलेज में एडमिशन लिया था। मीनू के पिताजी बहुत बड़े व्यापारी थे, घर में धन दौलत की नदी बहती थी। मेरे पापा भी सरकारी कर्मचारी थे। हम पर दौलत की बरसात तो नहीं थी, पर कोई कमी भी नहीं थी। इसके विपरीत पितृविहीन रागिनी के घर का खर्च मुश्किल से तब पूरा होता था जब वह और उसकी माँ सारा दिन सिलाई करती थी। इन सब के बावजूद मैंने कभी भी उसके माथे पर परेशानी की एक सिकन नहीं देखी थी। शायद हमारी आर्थिक स्थिति जैसा ही हमारा स्वभाव था। नाजों से पली मीनू जरा सी तकलीफ में घबरा जाती थी तो दूसरी तरफ रागिनी बड़ी से बड़ी परेशानी भी बिना उफ किए झेल जाती थी। और बची मैं, जिसके लिए रागिनी कहती थी, अच्छा है कि तू मेरे और मीनू के बीच में है, वरना यह मीनू तो मुझे भी अपनी तरह कमज़ोर बना देती। कांच की गुड़िया। मीनू भी कहाँ चुप रहती, पलट कर जवाब मिलता, हाँ रहने दे मुझे कांच की गुड़िया की तरह नाजुक, मुझे नहीं बनना तेरी तरह पत्थर, सीने में दिल ही नहीं है। और बदले में रागिनी यह शेर सुनाकर लाजवाब देती थी, आईन आईने को तो बस टूट जाना है, आईना बनने से बेहतर है पत्थर बनो, तराशे जाओगे तो महान कहलाओगे। पर वक्त की मार देखो, मेरी दोनों सहेलियां टूटकर बिखर गई, जो पत्थर थी वह भी और जो कांच थी वह भी। मेरी आंखों में रुके हुए आंसुओं का बांध टूट गया था। मैं बहुत देर तक रोहन की बाहों में सिसकाती रही। मुझे बताओ क्या हुआ, इसके बाद तुम्हारा मन हल्का हो जाएगा। काफ़ी देर की खामोशी के बाद रोहन बोले तो मैंने सब कह दिया। हमारा कॉलेज में पहला।
वर्ष ही था कि मीनू की सगाई हो गई शहर के ही व्यापारी के बेटे नारायण से। वे दोनों रोज एक दूसरे से फोन पर घंटों बातें करते थे। वह अपनी सारी बातें हमसे शेयर करती। मीनू की बातें खत्म नहीं होती और रागिनी अक्सर उसे चिढ़ाने के लिए कहती, ओफो, जिस लड़की की सगाई हो गई हो उसके पास तो भटकना भी नहीं चाहिए। यह सुनकर मीनू रूठ जाती और मुझे बीच बचाव करना पड़ता था। मुझे आज भी याद है जब मीनू के विवाह से ठीक एक सप्ताह पहले नारायण ने शादी से मना कर दिया। परिणाम यह हुआ कि मीनू, जिसने कभी छोटा सा दुख भी नहीं झेला था, उसी रात एक चिट्ठी में यह लिखकर, मैं नारायण के बिना नहीं जी सकती, आत्महत्या कर ली। उसी दिन रागिनी ने मुझसे कहा था, सुधा, मैं शादी से पहले किसी को अपने इतने करीब नहीं आने दूंगी कि उसके दूर जाने जाते ही मेरी ज़िंदगी ही मुझसे रूठ जाए। और अभी एक महीने पहले ही तो उसने मुझे फ़ोन कर बताया था, मेरी सगाई हो गई है सुधा। खुशी उसकी आवाज़ में झलक रही थी तो मैंने भी पूछा, क्या नाम है? प्रेम नाम है उसका और हाँ, खूब बातें करते हैं। अच्छा जी, खूब बातें करते हैं तो आखिर पत्थर को भी बोलना आ, आ ही गया। अब तो प्रेम जी से मिलना ही पड़ेगा, मैंने चुटकी ली थी। हाँ सुधा, मुझे पता ही नहीं चला कब प्रेम ने मेरे पत्थर दिल को पिघलाकर मोम बना दिया और उसे धड़कना सिखा दिया। दो महीने बाद शादी है, तू ज़रूर आना। हाँ हाँ ज़रूर आऊँगी, मैंने कहा दिया। आज बाजार में मिली, होठों पर वही सदाबहार मुस्कान। मैंने पूछा, कहाँ जा रही है धूप में? शादी को एक महीने से भी कम समय रह गया है, इतनी धूप में घूमेगी तो काली हो जाएगी। अरे तुझे तो पता ही है, पार्लर खोला है, उसी का सामान लेने जा रही हूँ। वह जैसे मुझसे पीछा छुड़ाना चाह रही हो। अरे पार्लर वार्लर छोड़, पिया के घर जाने की तैयारी कर, मैंने उसका हाथ थामते हुए कहा। तभी मेरी नज़र उसकी आंखों पर गई। उसकी आंखों में दर्द की लहर गुजरी जिसे उसने बहुत सफाई से छुपा लिया था, क्योंकि अगले क्षण उसकी सदाबहार मुस्कुराहट वापस उसके होठों पर थी। वह मुझसे नज़र नहीं मिला पा रही थी। वह झटके से वापस जाने के लिए मुड़ी, पर मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। नहीं सुधा, आज नहीं, कहकर वह अपना हाथ छुड़ाने लगी। नहीं आज ही, मैंने जिद की। हमेशा ही ऐसा होता है होता था। उसे जब भी मुझसे अपनी कोई परेशानी छुपानी होती थी, मुझसे नज़र मुझसे नज़र मिलाने से कतराती थी। कहती थी, मैं अपने हंसते चेहरे की आड़ में अपना दर्द सारी दुनिया से छिपा लेती हूँ, पर सुधा तू फिर भी सब समझ जाती है। आज भी ऐसा ही हुआ था। कल प्रेम के घर वाले आए थे। उन्होंने अचानक ही अपनी डिमांड बढ़ा दी। अम्मा ने मजबूरी बताते हुए हाथ जोड़े तो उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया। उस उसने अपना चेहरा घुमाते हुए कहा, कल तेरा रिश्ता टूटा और आज तू पार्लर जा रही है। मुझे अपनी ही आवाज़ गले में फंसती हुई लग रही थी। तू तो जानती है हम दोनों बहनों ने अपनी कितनी मुश्किल से पैसे जोड़कर यह पार्लर खोला है और अब अगर शादी ब्याह के मौके पर पार्लर बंद रखेंगे तो काम कैसे चलेगा। रोहन।
समय की मार देखो, मेरी दोनों सहेलियों के साथ एक जैसा ही हादसे हुई। मीनू कांच की तरह टूटकर बिखर गई। उसका टूटना सबने देखा और बिखरना भी। और दूसरी तरफ रागनी, वह न टूट सकी और न बिखर सकी, क्योंकि अगर वह कांच की तरह टूटकर बिखरती तो उन टूटी हुई कांचों से उसके अपने ही लहूलुहान हो जाते, घायल हो जाती उसकी माँ बहनें। तभी तो उसने अपने टूटे हुए ख्वाबों को अपने दिल में ही दफन कर दिया। उसको तो दुखी होकर शोक मनाने का अधिकार भी नहीं था, उसके ऊपर सारे घर की जिम्मेदारी जो थी। दोस्तों, आपको ये कहानी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। जी।